पंचायत सचीब और जेपीएसी अभ्यर्चों का आंदोलन बदस्तूर जारी है इस फहरिस्त में एक और आंदोलन जुडने जा रहा है रविवार को धनबाद के मोहदा मोड से बोकारों के नागन मोड तक मानव स्रिंखला बनाई जाएगी 40,000 लोग शामिल होंगे आपके मन में सवाल होगा ये मानव स्रिंखला आखिर किस सिलसिले में बनाई जा रही है आंदोलन की वज़ा क्या है लोगों की मांग क्या है इसमें कौन-कौन लोग शामिल होने वाले हैं चलिए सब कुछ जानते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं The Follow-Up मैं हूँ सूरज बतादू कि दिसंबर 2021 में कार्मिक विभाग ने संसोधि नियमावली का गठन किया था इसमें जिलास्तरिय पदों के लिए बतोर इस्थानिय भासा भोजपूरी, मगही और अंगिका को शामिल किया गया मैट्रिक और इंटर इस्थर पर ली जाने वाली परत्योगिता परिक्षा के लिए प्रावधान किया गया था धनबाद और बोकारू दो ऐसे जिले हैं जहां भोजपूरी और मगही को शामिल किया गया है विरोध इसी बात को लेकर है इन जिलों के अभ्यर्थियों का आरोप है कि उन पर भोजपूरी और मगही को जबरन थोपा जा रहा है हमने इस सिल्सिले में कुछ अभ्यर्थियों से बातचीत भी की उनका कहना है कि धनबाद और बोकारों की सीमा बिहार से सैक्डो किलोमिटर दूर है इन जिलों में भोजपूरी और मगही बोलने वाले लोग दो फिजदी से भी कम है बावजूद इसके महच सियासत के लिए भोजपूरी और मगही को शामिल कर लिया गया गरतलब है कि बोकारों और धनबाद में पहले से इस्थानिय भासा के रूप में बांगला, नाकपूरी, खोर्था और कुर्माली मौजूद है अब भ्यर्थों की मांग है कि इस्थानिय भासा की सुची से भोजपूरी और मगही को हटा दिया जाए उन पर जबरन ये भाशाएं ना थोपी जाए सवाल है कि क्या उन्होंने सरकार या जन परतिनिदी के सामने ये बात रखी, आंदोलन की जरूरत क्यों पड़ी इस पर अभ्यर्थियों का कहना है कि हाल ही में शिक्षा मंतरी जगरनात महतो चंदरपूरा आये थे वहाँ शिक्षा मंतरी ने आस्वासन दिया था कि उन्होंने सीएम को चिठी लिखी है व्यक्तिगत रूप से सीएम के सामने इस बात को रखेंगे भी चंदरप्रकास चौधरी ने भी आस्वासन दिया था कि उनकी चिंता सरकार की सामने रखी जाएगी लेकिन कुछ नहीं हुआ ऐसे में मजबूरन उनको आंदोलन के लिए बात धे होना पड़ा रविवार को सुभा साधी दस बजे से दोपहर दो बजे तक धनबाद के मोहदा मोर से बोकारों के नागन मोर तक मानव सरिंखला बनाई जाएगी बड़ी संख्या में लोग इसमें शामिल होंगे अंत में आपको बता दें कि कार्मिक विभाग ने मैट्रिक और इंटर इस्तर पर जिलास्तरिय पदों के लिए जो संसोधित नियमावाली बनाई थी उसमें अलग-अलग जिलों में भोजपूरी, मगही और अंगिका को शामिल किया गया था लातेहार और चत्रा में मगही भाषा जोड़ी गई पलामू, गढवा धनबाद और बोकारों में भोजपूरी तथा मगही को जोड़ा गया दुमका, जामताडा, साहेब गंज, पाकूर और गोड़ा में अंगिका को शामिल किया गया धनबाद और बोकारों में विशेश रूप से भोजपूरी और मगही को सामिल किये जाने का विरोध किया जा रहा है इसे वापस लेने की मांग लगातार जारी है देखना होगा कि या आंदोला नाखिर क्या रुख अक्तियार करता है और सरकार इस पर किस तरह से संग्यान लेती है फिलाल इजाज़त दीजिए जारकंड और बिहार सहीद देश-दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए दो फॉलो आप के साथ धन्यबाद